जय माता दी दोस्तों, आप देख रहे हैं asardar totke. आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, धनतेरस पर माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के चमत्कारी उपाय। Dhanteras ke Chamatkari Upaay, इन्हें जानने के लिए कृपया हमारी वीडियो को देखते रहिए। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप हमारी सभी वीडियो को हमारे मोबाइल ऐप क्रेजी इंडिया को गूगल ऐप स्टोर से डाउनलोड करके भी सभी वीडियो को देख सकते हैं और अपने लिए फ़ायदा उठा सकते हैं। अब बात करते हैं धनतेरस पर माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के चमत्कारी उपाय। धनतेरस और दीपावली दोनों त्योहारों में धन की देवी माँ लक्ष्मी जी की पूजा का विशेष महत्व है। ये दिन कारोबारियों के लिए भी विशेष महत्व रखता है, क्योंकि पुराने समय से धारणा चली आ रही है कि इस दिन माँ लक्ष्मी के पूजन से सफलता, समृद्धि और खुशियाँ प्राप्त होती हैं। धनतेरस के दो दिन बाद दीपावली मनाई जाती है। धन का अर्थ ही समृद्धि से होता है और तेरस का अर्थ होता है तेरहवां दिन। धनतेरस के दिन से ही हर घर, ऑफिस आदि में सफाई होने लगती है और उन्हें फूलों, रंगोलियों और लाइट से सजाया जाने लगता है और लक्ष्मी माता के आगमन की तैयारियों को शुरू किया जाता है। धनतेरस के दिन माता के पैरों के छोटे छोटे चिन्हों को घर में स्थापित किया जाता है और शाम को तेरह दीपक जलाकर उनकी पूजा की जाती है। इस दिन लोग अपने घरों में नए बर्तन भी खरीद कर लाते हैं, क्योंकि इस बात का विशेष महत्व है और पकवान बनाकर भगवान धन्वंतरी को अर्पित करते हैं। माना जाता है कि इस दिन समृद्धि प्राप्ति के लिए किया जाने वाला हर उपाय फलदायी होता है। धन की देवी माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के उपाय धनतेरस के दिन आपको सुबह उठते ही सबसे पहले अपने हाथों को देखने की आदत को डालना चाहिए। इससे बहुत ही शुभ काम माना जाता है। इसे करने से आपको शुभ ऊर्जा व माँ लक्ष्मी के वरदान की प्राप्ति होती है। धनतेरस और दीपावली के दिन आप गाय माता के लिए भोजन जरूर निकालें और इसका सबसे पहले भोग भी गाय माता को ही लगवाएं। ऐसा करने से आपका भाग्य परिवर्तित होता है और आपके घर में सुख समृद्धि बढ़ती है।
आप उस पेड़ की टहनी को तोड़कर अपने घर लाएं जिस पर चमगादड़ रहते हों। इसे आप अपने घर की बैठक में रखें और ये आपके लिए बहुत ही लाभदायी होते हैं। आप इन दिनों किसी मंदिर में जाकर केले के पेड़ को लगाएं। साथ ही आप समय समय पर इस पेड़ की देखभाल भी जरूर करें। आप केले के पेड़ के साथ किसी सुगंधित पौधे को भी अवश्य लगाएं। माना जाता है कि जैसे जैसे केले का पेड़ बड़ा होता जाता है, आपकी आर्थिक स्थिति भी वैसे वैसे अच्छी होती जाती है। अपने घर में समृद्धि के लिए आप इस दिन पूजन समय पर एक दक्षिणावर्ती शंख का उपयोग करें और पूजा से पहले और पूजा के बाद शंख से पानी लेकर पूजा में स्थित सभी लोगों पर छिड़कें। धनतेरस के दिन सफ़ेद चीज़ों जैसे चावल, कपड़े, आटा आदि का दान करना बहुत ही अच्छा माना जाता है और आप ऐसा जरूर करें भी। इस दिन आप माता लक्ष्मी की पूजा के समय उन्हें एक लौंग को अर्पित करें। आप इस प्रक्रिया को दीपावली के बाद भी चलने दें, इससे भी आपको आर्थिक लाभ की प्राप्ति होती है और माँ लक्ष्मी का आपके ऊपर वरदान हमेशा बना रहता है। इस दिन आप किसी गरीब, दुखी और रोगी की जितनी हो सके उतनी आर्थिक सहायता जरूर करें। इससे आपके व्यापार में उन्नति होती है और आपका व्यापार दिनों दिन बढ़ने लगता है। माँ लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर हमेशा बनी रहती है। तो दोस्तों, आप भी इन उपायों को अपनाकर धनतेरस के दिन आप इन उपायों को अपनाकर माँ लक्ष्मी की कृपा को पा सकते हैं। इससे अगली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि राशि के अनुसार आप धनतेरस के दिन माँ लक्ष्मी की कृपा को कैसे पा सकते हैं और राशि के अनुसार आपको कैसे उनकी पूजा करनी चाहिए। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो धनतेरस पर माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के चमत्कारी उपाय। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल asardar totke को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिनसे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।